हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं Kalyan Jewellers India Ltd के बारे में। लेकिन मैं वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आप सभी लोग मुझे कमेंट करके ये बताइए कि क्या आपके पास में इस कंपनी का शेयर है या फिर नहीं है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के मार्केट कैप के बारे में। तो इस कंपनी का मार्केट कैप 41,276 करोड़ रुपीस का है। अगर बात करें कंपनी के करंट share price की तो ये 439 रुपीस का है और कंपनी का 52 वीक का हाई 464 रुपीस 95 पैसा था। अब दोस्तों, एक बार हम कंपनी के अंदर शेयर होल्डिंग का पैटर्न देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कंपनी में फॉरेन इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 21.1% की है और मार्च 2024 के क्वार्टर में इनकी शेयर होल्डिंग के अंदर हमें यहाँ पे कमी होती हुई दिखाई दी है। अगली शेयर होल्डिंग है म्यूचुअल फंड की 9.58% की और म्यूचुअल फंड की शेयर होल्डिंग इस कंपनी में मार्च 2024 के क्वार्टर के अंदर हमें बढ़ती हुई दिखाई दी है। इसके अलावा दोस्तों, इस कंपनी में अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 1.43% की है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कंपनी में 60.63% की है। रिटेल एंड अदर की शेयर होल्डिंग कंपनी में 7.26% की है। अब दोस्तों, हम एक बार कंपनी के फंडामेंटल्स देखेंगे। तो कंपनी का पीई रेशो 69.05 का है, जबकि इस सेक्टर का जो पीई रेशो है ये 76.77 का है। कंपनी का पीवी रेशो 9.83 का है। कंपनी का आरओई 11.25% का है। कंपनी का आरओसीई 13.35% का है। ये कंपनी अपने निवेशकों को डिविडेंड देती है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड 0.28% का है। कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी 0.66 का है। अब दोस्तों, हम कंपनी के प्रॉफिट लॉस की रिपोर्ट देखेंगे। तो पहले हम कंपनी की ईयर वाइज प्रॉफिट लॉस की रिपोर्ट देखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मार्च 2024 में कंपनी को 596 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जबकि मार्च 2023 में कंपनी को 432 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। यानी कि मार्च 2023 की तुलना मार्च 2024 में कंपनी को अच्छा प्रॉफिट हुआ है। बाकी दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि पिछले तीन साल से कंपनी जो है लगातार ग्रो कर रही है और हर साल अपने प्रॉफिट को इंक्रीज कर रही है। अगर बात करें कंपनी की क्वार्टर वाइज परफॉर्मेंस की, तो मार्च 2024 में कंपनी ने 137 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है, जबकि मार्च 2023 में कंपनी ने 70 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था।
यानी कि मार्च 2023 की तुलना मार्च 2024 में कंपनी ने ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट किया है। अब एक बार हम कंपनी की share market में परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं 2021 से लेकर अभी तक इस कंपनी ने अपने निवेशकों को 484% का रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में कंपनी ने 237% का रिटर्न दिया था। पिछले छः महीने में कंपनी ने 28% का रिटर्न दिया है। पिछले एक महीने में कंपनी ने 8% का रिटर्न दिया है और लास्ट के पाँच दिनों में इस कंपनी ने अपने निवेशकों को माइनस ज़ीरो पॉइंट टू थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अभी आपने Kalyan Jewellers India Ltd से संबंधित आंकड़े देखे हैं। आपने यहाँ पर ये देखा है कि कंपनी के अंदर हमें पांच तरह की शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है। कंपनी का पीई रेशियो अच्छे तरीके से मेंटेन है। कंपनी अपने निवेशकों को डिविडेंड भी देती है और कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी लो है। चाहे बात करें क्वार्टर वाइज या फिर ईयर वाइज, कंपनी जो है बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी अपने प्रॉफिट को भी इंक्रीज कर रही है। इसके अलावा दोस्तों, ये जो कंपनी है जब से share market में आई है तब से लेकर अभी तक अपने निवेशकों को अच्छा खासा रिटर्न दे रही है। बाकी दोस्तों, आप लोग किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले अपने financial adviser की सलाह जरूर ले लीजिएगा और खुद भी एक बार डिटेल में रिसर्च और स्टडी जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए। बाकी मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नए वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।